सबसे पहले तो मैं सभी पत्रकार साथियों का और जो सब लोग दर्सक इस पेस कॉंफेंस को देख रहे हैं आप सब का हार्दिक स्वागत करता हूँ हमारी भारत जोरो यात्रा दिल्ली के दर्वाजे पर दस्तक दे रही है और आप सब लोग इसमें सामिल हैं मैं आप सब लोगों का शुक्रिया आदा करता हूँ और विशेश रूप से जो हमारे हर्याना प्रदेश के अध्यक्ष जी हैं और बाकी सारे जो लीडर यहां मौझूद हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद तो कि वाकई जैराम जी ने कहा कि बहुत और जोरो यात्रा को ले करके सरकार का और भाजपा का क्या रवया रहा है उस पर बात करेंगे मैं सबसे पहले आपको यह कहना चाहता हूँ कि आप सब लोगों ने देखा है शुरू से ही जबसे इस यात्रा का एनाॉंसमेंट हुआ है जबसे इस यात्रा की घोशना हुई है खास करके भाजपा ने इस यात्रा पर चोतर्फा हमला करना शुरू कर दिया इसके अलग-अलग बिंदू है सबसे पहला हमला ये बोल करके किया गया कि भारत तो जुड़ा हुआ है क्या जोरने के लिए निकले है भारत जो है दुनिया की सबसे बरी अर्थ विवस्था बन चुका है मुदी जी के नित्रित में हम लोग दुबारा विशुगरू बन चुके है भारत लगातार विकास कर रहा है तो ऐसी कौन सी जरूरत आन परी है कि आपको भारत जोरने की जरूरत है आप लोगों ने ये सवाल कहीं न कहीं सुना होगा देखा होगा आपके वाटसेप पे आया होगा आपने जो है अपने टीबी चैनल पे बीजेपी जब बोलती है इसको तो इसको चलाया होगा और चर्चाओं में भी भाजपा के लोग बार बार ये बोलना शुरू किये कि भारत तो जुड़ा हुआ है तो क्या जोरने के लिए निकले हैं इसकी जरूरत क्या है तो मैं एक काउंटर सवाल आज उनका जो ये हमला था उसका करना चाहता हूँ कि भारत जब जुड़ा हुआ है और भारत जोरो यात्रा की कोई प्रसांगिकता ही नहीं है आपके नजर में तो आप इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं हेल्थ मिनिस्टर इतना इंपोर्टेंट पोस्ट होता है उनको क्या जरूरत है इंक बरबाद करने की पेपर बरबाद करने की बारत जोरो यात्रा को ले करके लिटर लिखने की जिसकी जरूरत ही नहीं है उनके नजर में उसकी चर्चा वो क्यों कर रहे हैं पहला प्रस उन से पुछा जाना चाहिए हम ये समझते हैं कि देश जुड़ा हुआ है जमीनी तौर पर भगॉलिक तौर पर देश जुड़ा रहे भावनातमक तौर पर भी क्योंकि देश हमेशा देश के लोगों से बनता है लोगों को हटा करके कोई देश नहीं होता है देश के लिए लोग भी जरूरी होते हैं जमीन भी जरूरी होती है और देश की संप्रभुता उसकी आजादी भी जरूरी होती है हमारे पास संप्रभुता है और उसी संप्रभुता के आधार पर जो है हम अपनी सीमाओं को ले करके सुरक्षा को ले करके सरकार से सवाल पूछते हैं कि हमारी संप्रभुता अच्छुनर है देश हमारा जमीन से जुड़ा हुआ है लेकिन देश के लोग भी जुरे रहे न जब इस देश के लोगों को उनके पहचान के आधार पर बाटा जाता है उनके अंदर भेद भाव पैदा किया जाता है एक के खिलाफ जब दूसरे को खड़ा किया जाता है तो देश वास्यों को आपस में तोरने की कोशिश की जाती है और देश अगर भावनात्मक रूप से नहीं जुरा रहेगा तो आप जमीन से भी बहुत देर तक जोड के नहीं रख पाएंगे इसलिए देश वासियों को आपस में जोड़ना जरूरी है और पहले दिन से हमने कहा कि यह यात्रा दिलों को जोड़ने की यात्रा है हम चाहते हैं कि देश में महबबत हो यह जो नफरत की बयार लगातार बह रही है इस नफरत को हडाया जाए क्योंकि अगर नफरत का माहौल रहेगा तो देश के भीतर जो बुनियादी सवाल है रोजी, रोटी, कपरा, मकान, सिक्छा, स्वास, सरक, बिजली, पानी यह मुद्य गायब हो जाएंगे राजनीती के विमर्ज से हमारी मंसा बिलकुल साफ थी तो जो लोग यह पूछ रहे थे उनको यह समझना था, यह सवाल खुद से पूछना था कि क्या, जब इस देश में भरती घोटाला होता है भरतियां नहीं होती है जब किसी इनसान के साथ सरयाम मारपीट होती है महिलाओं के साथ बलातकार होता है तो आपकी भावना नहीं तूटती है नौजवानों के सपने नहीं तूटते है उसी भावनाओं को जोरने के लिए उसी सपने को जोरने के लिए यात्रा है तो पहला हमला उन्होंने ये किया कि भारत जोरो यात्रा की जरूरत क्या है दूसरा हमला जब यात्रा शुरू हुई तब उन्होंने दूसरा हमला किया और ये बड़े शर्म की बात है और बड़ी सोचने की बात है हमारे बीच में भी member of parliament बैठे हुए है elected representatives है elected representative की एक जिम्मेवारी होती है कि वो जब भी बोले तो सोच समझ करके बोले ताकि हम भी उनको follow करें हम भी उनसे सीखें और मैं तो कहता हूँ कि आज अगर नेताओं की बात पर भरोसा करके कोई ये student उसको सच मानले और परिक्षा में वही लिख दे तो वो fail हो जाएगा क्योंकि वो इतना जूट बोलते हैं इतना गलत बोलते हैं आप याद किजिए दूसरा हमला हुआ जिस दिन यात्रा शुरू ही देश के मंतरी के द्वारा चुने हुए representative क जूट बोला गया कि राहुल जी जो है विवेका नंद जी की मूर्थी पर नहीं गये थे तो दूसरा हमला उन्होंने किया कि यात्रा जब शुरू हो गई है तो उसको बदनाम करने का और यहीं पर यह बात रुकी नहीं फिर बात आ गई जूते पर फिर बात आ गई फीते पर फिर बात आ गई टी-शट पर फिर बात आ गई दारही पर फिर बात आ गई महिलाओं पर और यहां पर भी वो रुके नहीं माने नहीं हर दिन कुछ ना कुछ निकालना शुरू किये और जब हकीकत में कुछ नहीं मिला तो जो उनका तीसरा हमला था जो उनका डिर्टी डिपार्टमेंट जो करता है कि किसी का सर किसी के जो है सर के उपर लगा दो किसी का आब आज कहीं पर चिपका दो यातरा को ले करके नकली बीडियो बनाना शुरू किये यातरा जब आगे चली जाती है तो पीछे सरक खाली ही होगी यातरा आगे बढ़ गई है तो उस खाली स क्रोना प्रोटोकॉल की जरूरत क्यूं है क्योंकि आप तो यही दिखा रहे हैं बीडियो बना बना करके कि कोई यात्रा में आ ही नहीं रहा है जब कोई यात्रा में आ ही नहीं रहा है तो क्या पेड को मास्क पहना दें कि सरक जो है लपेट करके कंदे पर रखने राहूल जी कि नहीं नहीं आप आगे बढ़ गए सरक को पीछे कैसे छोड़ दियें इसको भी लपेट करके कंदे पर ले जाएए बीडियो नकली बीडियो कभी जो है तबली की जबात तो कभी कुछ कभी कुछ नकली बीडियो बना रहे हैं जबकि यात्रा में जो लोग सामिल हैं वो दे होते हैं हमारा सेवा दल जो हमारे स्वतंतरता आंदोलन के जमाने के जो गाने हैं उसको गाते हुए चलते हैं पीछे जो है हमारा एक बैंड पार्टी होता है जो म्यूजिकली जो है देश भक्ति गानों को बजाता है और उसके पीछे जो है वो रहुल जी चलते हैं तब ज जी गुरुद्वारा जाते हैं तब भाजपा ठीक रहती है राहूल जी जब चर्च जाते हैं तब भी बीजेपी को कोई दिक्कत नहीं है राहूल जी जब मजार पे जाएं मस्जित पे जाएं तब भी भाजपा को कोई प्रॉब्लम नहीं है मंदिर में जाते ही ऐसा लगता ह जैसे भाजपाबालों को कोई जमाल गोटा खिला दिया हो अचानक से दस्त होना शुरू हो जाता है क्या प्रॉब्लम है आपको इस देश का नागरिक इस देश का विक्ति इस देश के किसी भी धार्मिक संस्थान पर जाने के लिए स्वतंत्र है आपका कोई कोई जो है पिटेंट है क्या कि सिर्फ आप ही जाएंगे और नियम काईदे कानून ओम का चादर सीधा है ओम का चादर उल्टा है और ये वो लोग बना बोल रहे हैं जो गुफा में चस्मा लगा करके ध्यान करते हैं ये जो चल रहा है इससे मैं बस एक अर्थ निकालता हूं कि इन्होंने बहुत कोशिस की कि इस यात्रा को इगनूर किया जाए इनसे इगनूर नहीं हो पा रहा है बहुत प्रियास किया बहुत समझाया अपने कारिकरताओं को कि यात्रा गुजर जाए बिलकुल खिड़की दरवाजा बंद कर लेना इनसान की अपनी भी इक्षा होती है इनसान की अपनी भी बुद्धी होती है लोग खिड़की दरवाजा बंद कर लिए लेकिन छट पे चले गए भाजपावाफिस के और वहां से यात्रा को हेलो हाई करना शुरू कर दिया क्या करेंगे क्योंकि यात्रा जिन सवालों को लेकर के चल रही है ना वो कॉंग्रेस के सवाल नहीं है वो देश के सवाल है यह यात्रा इसलिए है कि इस देश में दिहारी मजदूर आत्महत्या कर रहे हैं रिपोर्ट उठा करके देख लीजे यह यात्रा इसलिए है कि इस देश के नौजवानो के सपने टूट रहे हैं अब किसान के साथ साथ नौज़वान भी आत्म हत्या करने पर विवस हैं आप ब्यापारियों छोटे ब्यापारियों की हालत जा करके देखिए कि किस तरीके से उनके उद्योग धंदे उनका कारोवार जो है वो समाप्त किया जा रहा है आप महिलाएं जब इसमें सामिल होती है तो उनका एक ही सवाल है कि हम सुरक्षा चाहते हैं जिस तरीके से आज महिलाओं के उपर अत्याचार बरे हैं वो उसे सुरक्षा चाहते हैं अपने अपने मुद्दों को लेकर के जवान, किसान, नौजवान, महिलाएं, मजदूर, ब्यापारी, प्रोफेशनल्स, मीडिया के लोग, पुराने प्रोफेसर्स, फिल्म से जुरे हुए लोग, तमाम तरह के लोग इस यात्रा में सामिल हो रहे हैं और जो दल की सीमा है उस हित में सोचने वाले ये हैं, तो ये एक्सपोज होना शुरू हो गए हैं, और इससे इनको घबराहत है, इनको मालूम है कि कॉंग्रेस पार्टी इस देश की सबसे बरी विपक्छी पार्टी है, इस पार्टी ने इस देश को आजादी दिलाई है, और आजादी के ऊपर जो कोरोना बहाना नहीं बिमारी है, यह ऐसा नहीं है कि स्कूल जाने का मन नहीं है, तो बच्चा नहीं करता है, मम्मी दात में दरद हो रहा है, यह बहाना नहीं है, यह बिमारी है, और इस बिमारी को ले करके राहुल जी इस देश के पहले नेता है, जो सरकार को सबसे पहले चिठी लिखे थे और ये वो लोग सवाल पूछ रहे हैं मुझे तो कभी लगता है कि कुछ special relation है बीजेपी का कोरोना से उसकी रेली में नहीं जाता है दूसरी की रेली में चला जाता है और डेर नाइट का सिंस कितना है कोरोना को दिन में हो जाता है रात में नहीं होता है कह रहे हैं सुरू से लेकर के आज तक कुरोना को लेकर के हमारी पार्टी गंभीर है और जो साइंटिफिक प्रोटोकॉल होगा वो सब के लिए होगा ऐसा तो नहीं है कि बीजेपी के लिए नहीं होगा और कॉंग्रेस के लिए होगा ऐसा तो नहीं है कि दूसरे आयोजन हो यह आयोजन नहीं होगा वो सबके लिए होगा तो उस पे जो है हम उसको फॉलो करेंगे जैसे पहले फॉलो किया था और सरकार को भी बताएंगे जहां सरकार गलती करेगी और जनता के सवाल को लेकर के जो यात्रा है रोजी रोटी कपरा मकान सिक्षा स्वा सरक बिजली पानी के जो सवाल है यह यात्रा भी चलेगी इनको जितना दम लगाना है लगा लें यह इग्णोर करके देख लिए बदनाम करके देख लिए मंदिर क्यों जाते हैं मस्जिद क्यों जाते हैं टीशट कौन सा पहन लिया है ओम का चादर सीधा है कि उल्टा है इन्होंने सब कुछ कर लिया लेकिन यात्रा देखते देखते हेलिकॉप्टर से नहीं ट्रेन से भी नहीं पैदल चल करके पाउं से यात्रा कन्या कुमारी से दिल्ली पहुच गई और दिल्ली जब पहुच गई है ना तो दिल्ली की तक्त जो है इनको हिलती वी नजर आ रही है तो एक बार और remind करा देते हैं उनको जो पहले भी कहते थे इस यात्रा का उद्देश election नहीं emotion है आप emotion साफ रखिए इस यात्रा से आपको कोई threat नहीं होगा क्योंकि हम इस यात्रा के माध्यम से भीर नहीं जुटाना चाहते हैं हम चाहते हैं कि इस देश के नागरिक अपने सवालों को ले करके नागरिक भीर नहीं अपने सवालों को ले करके इस यात्रा में सामिल हो और यह यात्रा जिस तरह से कन्या कुमारी से चली है यह यात्रा कस्मीर तक जाएगी यही हम लोगों को झाल